हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? सो, स्वागत है आप सबका इस अमेजिंग सी वीडियो में। सबसे पहले सारे बच्चे अपनी अटेंडेंस लगाएंगे। सर कैसे अटेंडेंस लगानी है, वीडियो को लाइक करके अपनी फटाफट अटेंडेंस लगा दीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज आपके पास इस चैनल पे मस्त मस्त वीडियोस आती रहती हैं। तो अभी जो हम वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं वो है RTP of November 22, because I feel इसमें दो तीन ऐसे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं जिनको एक बार आपको देख के जाना चाहिए। तो अगर आप आरटीपी पहले देख चुके हैं तो इस वीडियो को देखने का कोई पॉइंट नहीं है, बिकॉज ऑलरेडी आप ये सब चीजें कर चुके हो खुद। बट अगर अभी तक आपने आरटीपी नहीं देखी तो मुझे पूरा विश्वास है अगले 15 से 20 मिनट में पूरी आरटीपी आपको समझ आ जाएगी, आपको सारी चीजें क्लिक हो जाएंगी और अगर इसमें से कुछ एग्जाम में आ गया तो वो भी आप आराम से हैंडल कर लेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं सवाल पे, because I feel integrated case scenarios को हैंडल करने का सबसे बेस्ट तरीका है सवाल से शुरुआत करने का। क्वेश्चन नंबर 1 कहता है सर क्या गिवन सिनेरियो में बताओ क्या मिस्टर के ने ब्रीच करी है maximum limit of the clients, अगर हाँ तो बताओ क्या। तो सर सवाल में यह था कि मिस्टर के ने टैक्स audit पकड़े थे। अगर आप यहां देखो इन्होंने बात कर रखी है mister K as a practising chartered accountant. अभी इनके पास क्या है, ये जीएसटी का काम करते हैं और टैक्स audit पढ़ते हैं। 19 कंपनी के टैक्स audit इन्होंने पकड़ रखे हैं और 40 और आए हैं। मुझे बताओ 19 प्लस 40 कितना हुआ सर, 59। हम टोटल में कितने कर सकते हैं, मैंने कहा 60। तो इसके बाद इनके पास और काम आया, इनको दो बड़े क्लाइंट और आए, तो इन्होंने कहा क्या इनको एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मेरा आंसर सिंपल सी बात यह है, जब आप 19 क्लाइंट कर रहे हो, 40 आपके पास नए क्लाइंट्स और आए हैं, तो I feel आपको 40 क्लाइंट्स पकड़ लेने चाहिए। तो 19 और 40 59 होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इन्होंने क्या किया ना, गलती से इन्होंने क्या किया, 40 में से सिर्फ दो एक्सेप्ट करे, तो जो कि गलत था। ये चाल-, ये 40 के 40 एक्सेप्ट कर सकते थे, तो क्योंकि 19 प्लस 40 59 होता है और 59 अलाउड है। तो आप आंसर में क्या लिखेंगे सर, हम आंसर में लिखेंगे क्या वो guilty of professional misconduct? The answer is no, he is not guilty of professional misconduct as the maximum limit is 60। जो आपका चैप्टर 6 है ऑफ काउंसिल जनरल गाइडलाइन, वो कहता है 6 फॉर 60 अलाउड है एंड ये अभी भी प्रिस्क्राइब्ड लिमिट के नीचे, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आता है sir question number 2। Question number 2 कहता है assuming yourself to be mister K, what would be your advice to mister J on the above matter. देखो जे ने क्या कांड किया ना, आओ समझते हैं। जे जो है के का फ्रेंड, ठीक है, ये insolvency professional and acting as a statutory auditor for a listed entity. Audit of the current financial year was completed but before that there was some difference of opinion. देखो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन क्या था, कंपनी ने जे को एजीएम का नोटिस नहीं भेजा। तो कंपनी क्या कहती है, कंपनी कहती है it is not oblige to send notices because the responsibility of auditor है कि वो एजीएम के लिए अवेयर रहे। साथ ही साथ मैनेजमेंट ने इसकी फीस भी पे नहीं करी, इस वजह से जे ने डॉक्यूमेंट्स पे लियन ले लिया। मुझे एक बात बताओ, अगर फीस पेड नहीं है तो क्या आप लियन एक्सरसाइज करते हैं? Answer is no. Ethical standard board ने साफ-साफ इसके लिए मना कर रखा है। तो मैं आपको यही बोलता हूं, जो ईएसबी के आखिरी में हमने डिसीजंस भी कवर किए थे प्रोफेशनल एथिक्स के रिवीजन में, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, उस पर बहुत सवाल आईसीएआई ने इस बार पूछे हैं।
तो आप क्या बोलोगे सर? सबसे पहले तो what would be your advice to Mister J on the above matter? तो आप बोलोगे कि भाई इस केस में कंपनी को नोटिस भेजना चाहिए था। कंपनी ने 146 के पहली बात तो प्रोविजंस को फॉलो नहीं किया, उसको नोटिस भेजना चाहिए था। इसमें दो चीजें बोलते हैं अपन, राइट एंड ड्यूटी। आओ 146 थोड़ा सा रिवाइज ही कर ले। राइट एंड ड्यूटी की बात होती है, यानी ऑडिटर की राइट है कि उसको सबके नोटिसेस मिले एजीएम के, प्लस उसकी ड्यूटी है कि वो एजीएम को या तो खुद अटेंड करे या अपने किसी रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा एंड, अ, अटेंड करवाए। वो रिप्रेजेंटेटिव भी एलिजिबल होना चाहिए उस कंपनी का ऑडिटर बनने के लिए, ठीक है। So right to attend, right to be heard at the meeting, साथ ही साथ it is his duty to attend the meeting either by himself और थ्रू अ रिप्रेजेंटेटिव। तो कंपनी ने गड़बड़ तो की है, क्या कंपनी के ऊपर पेनल्टी भी लगेगी? हाँ, सेक्शन 147 की पेनल्टी लगेगी पच्चीस हजार रुपए से 5 लाख रुपए तक। तो ये पेनल्टी आपको कहीं ना कहीं ध्यान में रखनी है। अगर यही पेनल्टी किसी ऑफिसर के ऊपर होती तो ये पेनल्टी हो जाती 10,000 से 1 लाख रुपए की। आई होप 147 की पेनल्टी आपने रिवाइज कर रखी है। अब आता है सर अगला सवाल, Will the retaliating act of Mister J against the company make him guilty? Retaliating act का मतलब है अगर कंपनी ने उसके पैसे काटे तो उसने कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को रिटेन कर लिया, उसने उस पर लियन एक्सरसाइज कर लिया, क्या ये सही था? द आंसर इज नो। आप लियन एक्सरसाइज नहीं करते। किसने बोला? एथिकल स्टैंडर्ड बोर्ड ने। So as per the recent decision of ethical standard board, accountant can not exercise lien over the client document for non payment of fees, तो वो गलत एक्ट है, it will make him guilty. ये बात आप ध्यान रख के चलेंगे। अगला पॉइंट, विजिटिंग कार्ड जो थे के और जे, क्या उसमें कोई गड़बड़ है? तो मैं आपको बताता हूं, इसमें जो कैच वाला पॉइंट था वो क्या था, जनरली सीपीए वाली डेजिग्नेशन यूज नहीं कर सकते, बट ऐसा कहा जाता है आईसीएआई का जितनी भी इंटरनेशनल बॉडीज के साथ एमआरए है, एमओयू है, एमआरए मतलब म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट, एमओयू है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, उनका आप डेजिग्नेशन यूज कर सकते हो। तो सीपीए आयरलैंड अलाउड है। इसी तरह साइका भी अलाउड है, South Africa Institute of Chartered Accountant, England and Blue Wales, ठीक है, जो Institute of Chartered Accountants of England and Wales है वो भी अलाउड है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स अपन ने किताब में भी कवर कर रखे हैं। तो आप बोलोगे नहीं सर इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, दोनों के विजिटिंग कार्ड एकदम चकाचक है, क्लॉज 7 में कोई इशू नहीं आएगा। चलो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताना। अगर मैं अपने विजिटिंग कार्ड पे, ध्यान से समझना मेरा सवाल, this is the question of the day, अगर मैं अपने विजिटिंग कार्ड पे अपना विजन और वैल्यूज लिखता हूं, ठीक है, विजिटिंग कार्ड के पीछे मैंने अपना विजन और वैल्यूज लिखा है, तो क्या मैं गिल्टी होऊँगा या नॉन गिल्टी, और अगर गिल्टी होऊँगा तो कौन से क्लॉज में होऊँगा, जरूर कमेंट करके बताना, मुझे पता चलेगा आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। अब आओ सर नेक्स्ट पॉइंट, कंपनी के पास, सॉरी फर्म के पास ये सारे असाइनमेंट आए हैं। देखो क्या क्या असाइनमेंट आए हैं। कॉन्करेंट audit आया टी बैंक का, concurrent audit is just like internal audit, तो आप उसको हिसाब से देख सकते हो। दूसरा आया statutory audit of BBT bank. अब टी और बीबीटी का कोई रिश्ता है क्या? The answer is no. It is to be noted that the bank, ये जो बीबीटी की बात हो रही है, it is not sponsored by T bank, यानी जिस बैंक का कॉन्करेंट audit है वो इसको स्पॉन्सर नहीं कर रहे, यानी दो अलग-अलग बैंक है, तो एक बैंक अलग है दूसरा बैंक अलग है, तो दोनों असाइनमेंट को आप कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर सकते हो। क्या मैं चैरिटेबल ट्रस्ट का सेटलर बन सकता हूं? आंसर इज यस, ये भी अलाउड है, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। एथिकल स्टैंडर्ड बोर्ड के डिसीजंस में अपन ने पढ़ रखा है। बट एक बात हमने पढ़ी थी सर, क्या, ध्यान से समझना, अगर मैं किसी कंपनी का ध्यान से समझना, अगर मैं किसी कंपनी का स्टैट्यूटरी ऑडिटर हूं, या let me rephrase it, let me rephrase it, अगर मैं किसी कंपनी का इंटरनल ऑडिटर हूं, ओ, तो मैं उसका जो ट्रस्ट है ना, जिस कंपनी का मैं इंटरनल ऑडिटर हूं उसके ट्रस्ट का जो ईपीएफ ट्रस्ट होता है, पीएफ ट्रस्ट होता है, उसका स्टैट्यूटरी ऑडिटर बन सकता हूं। फिर से समझा रहा हूं, ध्यान से समझना। जिस कंपनी का मैं इंटरनल ऑडिटर हूं, जिस कंपनी का मैं इंटरनल ऑडिटर हूं, उस कंपनी का अगर कोई पीएफ ट्रस्ट है तो उसका स्टैट्यूटरी ऑडिटर बन सकता हूं। बट इस केस में क्या हुआ है, इस केस में सर इन्होंने गेम उल्टी कर दी। सर गेम उल्टी कैसे कर दी? इन्होंने कहा आप कंपनी के, आ, आप यहां पे कंपनी के स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो और ट्रस्ट के इंटरनल ऑडिटर हो, तो उल्टा अलाउड नहीं है। फिर से बता रहा हूं, ध्यान से समझो, आप कंपनी के स्टैट्यूटरी ऑडिटर नहीं, इंटरनल ऑडिटर हो। तो अगर मैं कंपनी का इंटरनल ऑडिटर हूं तो मैं उसके ट्रस्ट का स्टैट्यूटरी ऑडिटर बन सकता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट अगर मैं कंपनी का स्टैट्यूटरी ऑडिटर हूं तो मैं उसके ट्रस्ट का इंटरनल ऑडिटर नहीं बन सकता, यह बात आप ध्यान रखना। तो यहां क्या है, आप कंपनी के स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो, गलत हो गया। तो अगर आप कंपनी के स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो तो आप ट्रस्ट के इंटरनल ऑडिटर नहीं बन सकते। सर ये बात कहां लिखी है, आओ मैं आपको दिखाऊं, आओ मैं आपको दिखाऊं। ये देखो यहां लिखी है, ईएसबी के डिसीजंस में अपन ने डिस्कस किया था, बहुत ही बारीकी पे आईसीएआई ने खेला है। प्लीज इस पॉइंट को ध्यान रखना, अगर पेपर में आ गया ना समझ भी नहीं आएगा, हुआ तो हुआ क्या, किया तो किया क्या। ये देखो, ये देखो बाबू, ये देखो, ये देखो, ये रहा यहां पे पॉइंट, देखो क्या कह रहा है, ये रहा, internal auditor of the PF trust of a government company can't be the statutory auditor. मतलब अगर आप कंपनी के स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो तो आप पीएफ के इंटरनल ऑडिटर नहीं बन सकते। तो मैं अगर एक बात बोलूं, अगर मैं कंपनी का स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो गया तो मैं पीएफ का इंटरनल ऑडिटर नहीं हो सकता, यानी मैं एक असाइनमेंट एक्सेप्ट करूंगा, दोनों एक्सेप्ट साथ में नहीं कर सकता। Is this point clear? Yes sir. तो यही पॉइंट आपने ध्यान में रखना है। तो मैं क्या क्या एक्सेप्ट कर सकता हूं, वन, टू और थ्री तो एक्सेप्ट कर सकता हूं, एंड आइदर फोर और फाइव, या तो मैं इंटरनल audit करूंगा या स्टैट्यूटरी audit करूंगा, दोनों के दोनों चीजें मैं साथ साथ नहीं कर सकता। यही पॉइंट आपने बस ध्यान में रख के चलना है। अब सर अगला सवाल, एक बंदा है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, इसने पुराने ऑडिटर से कम्युनिकेशन करनी थी। बताओ चार तरीके कम्युनिकेशन करने के, दो देसी तरीके, दो विदेशी तरीके। दो विदेशी तरीके क्या थे सर? पहले पहले देसी तरीके की बात करते हैं। एक तो था RPAD, registered post with acknowledgement due. इसमें मैं आपको कहता था सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग नहीं चलेगा बिकॉज उसमें आपको कंफर्मेशन नहीं मिलती कि सामने वाले ने आपको बताया या नहीं बताया। दूसरा आपका होता है by hand delivery with written acknowledgement. Is this point clear? Yes sir. दो विदेशी तरीके क्या थे? ईमेल वाला तरीका था, यूडेन वाला तरीका था। तो इसने क्या किया सर, इसने सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग करी। जैसी सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग देखा आपने कहा ये सब गलत है, मैंने कहा नहीं, सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग के साथ साथ इसने ईमेल भी भेजी है जिसमें इसको एक्नॉलेजमेंट मिली है, and that email is not ordinary, वो ऑफिशियल मेल है। बट इन्होंने कहा ये जो ऑफिशियल मेल है it is not registered with the Institute of Chartered Accountant of India. तो अब आपसे मेरा सवाल है, क्या ऑफिशियल मेल चल जाएगी क्या?
आंसर इज यस, चल जाएगी, बिकॉज क्लॉज 8 अगर आप रेफर करो तो वो ऑप्शन देता है। वो कहता है या तो ऑफिशियल मेल पे ले लो या ऐसी मेल पे ले लो which is registered with ICAI. तो आप क्या बोलोगे? Dilemma is not correct as it is a positive evidence of delivery and the same is received, received from official mail ID, which is okay as per the code of ethics. So ये बेसिक बात आपने ध्यान में रखनी है। This point we have also covered in the notes. Sir एक बार दिखाई दो, हमको थोड़ी सेटिस्फेक्शन मिल जाएगी। तो लो आपकी सेटिस्फेक्शन के लिए एक बार देख लेते हैं। चलो भाई चलो चलो प्यारे प्यारे बच्चों चलो, कहां थे सर हम? यहां थे। देखो क्या दोनों चीजें अलाउड है? हाँ भाई हाँ, ये देखो, acknowledgement of communication from retiring auditor via email address registered with institute और his last known official email address। तो ऑफिशियल ईमेल एड्रेस भी चलेगा, इंस्टीट्यूट का रजिस्टर्ड एड्रेस भी चलेगा, दोनों चलेंगे। तो अगर आपने ऑफिशियल ईमेल एड्रेस पे लिया है तो चल जाएगा। अगला सवाल sir, CAZ is appointed as the statutory auditor of a NBFC। अब ये एनबीएफसी के बारे में आपको इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, बताओ टोटल प्रोविजन कितना बनेगा। तो आज ही हमने एनबीएफसी की रिवीजन वीडियो में भी ये बात डिस्कस करी, क्लास में भी डिस्कस करी, फटाफट देखते हैं क्या है। सर ये एनबीएफसी कौन सी है? Systemically important non deposit taking. अगर मैं आज की इसकी वो बात करूं क्लासिफिकेशन की, इसके हिसाब से आप मान लो ये एमएलयूएल वाली एनबीएफसी है। एमएलयूएल वाली केस में आप देखो क्या क्या लोगे। सबसे पहले तो सर टेबल बना लो, क्यों? डाउटफुल के केस में काम आएगी। देखो स्टैंडर्ड एसेट में तो 0.4% चलेगा। सर हमको तो 0.25 याद आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, जल्दी बोलो। 0.4% चलेगा स्टैंडर्ड में, 0.25 आ रहा है बाबू, 0.25 बाकियों के लिए। ये बड़ी एनबीएफसी है तो इस पे बड़ी परसेंटेज लगेगी 0.4%, ठीक है सर। अगर मैं बात करूं सब स्टैंडर्ड एसेट की, इस पे आपका 10% लगेगा। अगर मैं बात करता हूं डाउटफुल की तो टेबल बना लो up to 1 year, 1 2 3, more than 3। अब इसके आपने परसेंटेजेस क्या क्या लेके चलनी है, तो मैंने आपको इसमें बताया था 20 30 50, ठीक है, अपन ने पूरी डांस वांस करके याद किया था, ठीक है, 20% 30% 50%, देखो कितनी कितनी है। अप टू 1 ईयर 20%, मोर देन 3 इयर्स 50%। जल्दी से कैलकुलेट करके बताओ कितना आएगा। इधर से आ जाएगा अपना 700 का 40% होता है 28, तो इसका आ जाएगा 2.8 रुपीस। 200 का 10% करें तो 20 रुपए, 10 का 20% करें तो 2 रुपए, 50 का 50% करें तो 25 रुपए। तो ये हो जाएगा 25, 27, 47, 49.8। तो आपका आंसर यहाँ पे ए आ जाएगा 49.8 लाख। इस तरह से आपने निकालना है। That's why we discuss these things very much in detail in the class, तभी आपको ये मजा आ जाता है, ठीक है। हमारी और आईसीएआई की तो बनती ही है हमेशा से। अब आओ सर अगला पॉइंट, कारो 2020 के हिसाब से बताओ यहाँ पे ऑडिटिंग आपने देखनी कंप्लायंस में with CARO 2020, mister Om Prakash for additional reporting purpose he observe the following things. Also representation was made to the GST department for waiving a penalty. तो मेरे को बताओ रिप्रेजेंटेशन को अपन इसमें डिस्प्यूट काउंट करते हैं क्या? द आंसर इज नो, तो अपन रिप्रेजेंटेशन को तो कंसीडर करके भी चलेंगे नहीं। What is the total amount of statutory dues needed to be reported? तो फटाफट एक एक करके अपन कैलकुलेट करना स्टार्ट करते हैं।
अपन किसको रिपोर्ट करके चलते हैं sir? Undisputed statutory dues which are overdue for more than six months. जो ओवरड्यू है for more than six months as on the balance sheet date. यहां पे बैलेंस शीट डेट क्या है? इकतीस मार्च दे नहीं रखी इन्होंने, तो मान के चलते हैं इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस ही है, ठीक है। तो अब बताओ इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस पे क्या ओवरड्यू है? ये तो इकतीस मार्च से पहले पे हो गया तो ये ओवरड्यू नहीं है। अब ये नॉट पेड टिल डेट है, ये नॉट पेड टिल डेट है, नॉट पेड टिल डेट है। अब इकतीस मार्च को कौन कौन से को छह महीने हो रहे हैं? मैं एक बात बोलूं, छह महीने होने के लिए छह महीने मिलने भी तो चाहिए, यानी जो चीज सितंबर से ओवरड्यू है वो तो छह महीने वाली होगी, बट जो अक्टूबर वाली है उसमें छह महीने नहीं होंगे। तो मैं एक बात बोलता हूं, इसमें तो सर छह महीने नहीं होंगे, तेईस अक्टूबर वाली है, अट्ठारह अक्टूबर वाली में भी छह महीने नहीं होंगे, तो बची कौन सी? पॉइंट सिक्स फाइव लाख। तो आपका आंसर यहां पे बी होगा, that is option B, point six five lakhs. अपन ने चेक भी कर लिया, आंसर पॉइंट सिक्स फाइव ही है, तो यही लॉजिक से आपने इसको सॉल्व करके चलना है। अब सवाल आता है सर एक बात बताओ, प्रोप्राइटी audit क्या होता है? तो प्रोप्राइटी audit बेसिकली फोकस करता है test of basically transaction under the commonly accepted customs, public के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ट्रांजैक्शन चेक करते हो। तो इसमें आपने बस प्रोप्राइटी audit की डेफिनेशन याद रखनी है। दैट इज, पहला अगर audit का मैं देखूं, पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, audit is carried out by assessing whether the activities financial transaction comply with the material aspects of regulatory other audit. नहीं, ये तो कंप्लायंस audit है। Focus is on the areas which can add value, which have the greatest potential for development, constructive incentive, ये सब प्रोप्राइटी audit में कभी नहीं आता। It is an audit where the CNAG does not really cover again the field which has already been covered, appraisal of efficiency cum performance audit. ये तो परफॉर्मेंस audit की डेफिनेशन है, साफ साफ ये भी आंसर नहीं है। तो बचा क्या? Transaction under the test of public interest, commonly accepted custom, standard of conduct, यही डेफिनेशन अपन पढ़ते हैं, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। अब अगर पीयर रिव्यू की बात करूं तो क्या कवर होगा, तो इसमें आपने स्कोप ऑफ पीयर रिव्यू याद रखना है। तीन कंप्लायंसेस होती थी, उसके बाद वो कंप्लायंसेस कौन करेगा? Article assistant, audit assistant audit करेंगे, उनकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग के बाद हम अपन क्वालिटी ऑफ रिपोर्टिंग की बात करते थे, एंड क्वालिटी ऑफ रिपोर्टिंग के बाद क्या आता था, मैंने कहा audit क्वालिटी मैच्योरिटी मॉडल जो अमेंडमेंट आई थी। तो यहां आपको लॉ रेगुलेशन की बात नहीं करनी, क्वालिफिकेशन ऑफ आर्टिकल असिस्टेंट की बात नहीं करते, काम क्या करते हैं इसकी बात होती है। टैक्स रेगुलेशन जैसा कुछ होता नहीं, तो training programme will be your right answer. जो स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग वाले क्वेश्चन है वो ऑलरेडी मैंने स्टैंडर्ड्स की क्वेश्चन बैंक वाली जो मैंने रिवीजन आपको कराई थी यूट्यूब पे उसमें ऑलरेडी करा दी है। ये तीनों ही क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, इनको आप स्टैंडर्ड्स वाली वीडियो से कवर करके चल सकते हो। फोर्टीन इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन, ये आपका डायरेक्टली नोट्स में से हो जाएगा, तीनों कंट्रोल्स की आपने बात करनी है और इसमें कुछ नया नहीं है। fifteen is again also direct question which we have already covered in the class itself. ये आपका एफआर के ऊपर बेस्ड है, स्केड्यूल थ्री के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। एग्जांपल, क्या trademark property plant and equipment में आना चाहिए? The answer is no. Akash sir तुमको छोड़ेंगे नहीं अगर तुमने इसमें गड़बड़ करी, ठीक है, इनटेंजिबल एसेट्स में आएगा। इसी तरह अगर मैं बोलता हूं bank deposits with more than 12 months maturity, क्या ये अदर नॉन करंट एसेट्स में आएगा या other non current financial asset? Sir it is a financial asset, तो ये वहां जाएगा। इसी तरह क्या ये इक्विटी में आता है क्या शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट? नहीं सर, ये अदर इक्विटी में आता है। तो ये सारा तुम्हारा स्केड्यूल 3 का खेल है जो तुम एफआर में ऑलरेडी खेल चुके हो। इस तरह से ये बताओ, application money receipt for allotment of security, but ये आपने रिफंड करनी है तो कैश आउटफ्लो होगा, जहां भी कैश आउटफ्लो होगा it is your liability. No sir, it is a financial liability. तो ये भी अदर फाइनेंशियल लायबिलिटीज में जाएगा करंट लायबिलिटी के अंडर। तो यही बेसिक आपने गलतियां सुधारनी है, इसके लिए इंस्टीट्यूट आपको नंबर देगा। अब अगला सवाल आता है सर, क्या गौतम लिमिटेड का, ये कारो 2020 का क्वेश्चन है, शांति से सुनना, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, यूं बता देता हूं। कारो, अ, गौतम लिमिटेड, पहली बात तो सर क्या कारो एप्लीकेबल है? Answer is yes. Public company पे तो सवाल ही नहीं उठता, पब्लिक कंपनी पे तो सवाल ही नहीं उठता। जहां मैंने बोला गौतम लिमिटेड कारो एप्लीकेबल हो गया। It borrowed 1000 crore from XYZ bank, borrow किया है यानी लोन लिया है। Principal of which was repayable after 5 years and interest was payable at the end of each year. 4 साल तक तो इन्होंने सब कुछ टाइम पे पे किया, पांचवें साल में इन्होंने हरकतें दिखा दी। It defaulted in the fifth instalment payment and उसके बाद इन्होंने बैंक को अप्रोच किया to restructure the payments. And दिक्कत कहां आई? As a result, the existing principal and outstanding overdue interest was restructured into a new loan of 1100 crore. अब सुनो मजे की बात, management did not provide any disclosure, कोई डिस्क्लोजर नहीं दिया। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि अब हमारा पुराना लोन गया, नए लोन की मैच्योरिटी आफ्टर 5 इयर्स है। ऑडिटर जो है उन्होंने इस ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई किया, डॉक्यूमेंट्स लिए, अंडरस्टैंडिंग ली। Based on the documents it was understood कि एक्चुअल में जो रिकंस्ट्रक्शन हुई है वो 8 अप्रैल 2022 को हुई है, बट यहां पे जो फाइनेंशियल ईयर है वो 31 मार्च 2022 का है। तो उससे पहले एक बात बताओ, क्या डिफॉल्ट हुआ है? The answer is yes. कौन सा क्लॉज कहता है कि अगर आप लोन लो और उसमें डिफॉल्ट हो जाए तो आपने दिखाना है सर 3 का स्क्वायर, उल्टा पुल्टा, यानी 3 में आप लोन देते थे, 9 में आपने लोन लिया। तो आप यहां पे कारो के क्लॉज नंबर जो 9 है उसकी बात करेंगे, पैरा 3 कारो 2020, उसमें आप बोलेंगे कि कंपनी ने अगर डिफॉल्ट किया तो आपको बताना पड़ता है nature of the borrowing, what was the amount due, क्या ये प्रिंसिपल अमाउंट थी या इंटरेस्ट अमाउंट थी। फिर नेम ऑफ द पार्टी, अगर ये बैंक है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, वो आपको अलग से बताना पड़ता है। उसके बाद आपको बताना पड़ता है period for which the amount was due. उसके बाद आपके कोई रिमार्क्स है तो वो सब आप बता के चलते हैं। तो पूरी टेबल बनानी पड़ती है, उसी टेबल की आप यहां बात करेंगे। एक बार मैं आपको आंसर दिखा भी देता हूं so that you get a good understanding किस तरह से आपने इस आंसर को अटेम्प्ट करना है। देखो पहले तो वो क्लॉज आ गया, कारो आपने पूरा का पूरा रटी रखा है, तो nature of borrowing, name of lender, amount due, क्या वो प्रिंसिपल है, इंटरेस्ट है, number of delays of payment, remarks. तो यही लॉजिकल कॉमन सेंस वाली बात है आपने यहाँ पे लिखनी है। फिर आप फैक्ट्स ऑफ द केस बोलोगे, बताओगे कंपनी ने डिस्क्लोजर नहीं दिया। अच्छा एक बात बताओ, एक डिस्क्लोजर आना था जो डिस्क्लोजर नहीं आया, प्लस मैं ये भी मानता हूं कि ये मटीरियल डिस्क्लोजर है। सर मटीरियल डिस्क्लोजर क्यों? क्योंकि ये छोटी बात नहीं है, कंपनी डिफॉल्ट कर रही है रीपेमेंट, इसके बारे में शेयर होल्डर को पता होना चाहिए, और अगर नहीं बताएंगे तो हम अपना audit रिपोर्ट भी मॉडिफाई करेंगे एज पर 705। तो इस क्वेश्चन की खास बात क्या है, कारो तो आएगा ही आएगा, साथ ही साथ S A seven zero five भी आ जाएगा। तो ये बेसिक बात आप ध्यान रखेंगे। मुझे पूरा विश्वास है अगर आपने अभी तक क्वेश्चन नहीं देखा होता तो आप 705 शायद एग्जाम में भूल जाते, बट अब आप ये बात याद रख के चलेंगे। 18 मिनट, क्या क्वालिटी लर्निंग हो रही है सर, मजा आ गया। और बताओ सर और क्या है इस पेपर में? अभी बस एक दो छोटे छोटे और अच्छे क्वेश्चन है, बाकी इसके बाद ये पेपर में जान बाकी नहीं है। ये हो गया, हो गया, हो गया। audit रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं, चलो ये audit रिपोर्ट वाला एक क्वेश्चन और करते हैं। सीए बाहुबली, 2 मिनट का क्वेश्चन है, but lots of learning in this question. CA Bahubali is the statutory auditor of Bharat Limited. During the course of audit CA Bahubali notice the following, ध्यान से समझना। With respect to debtors amounting to 240 crore, कोई बैलेंस कंफर्मेशन नहीं है। सर अगर एक्सटर्नल कंफर्मेशन नहीं है तो ऑल्टरनेट audit प्रोसीजर करते हैं। Further there have been default in the payment obligation by the debtor on the due dates. Company created a provision for doubtful debts of 40 crore only. Company has stated that the provision is based on the receivable which are older than 39 months, which according to the audit team is inadequate. कह रहे प्रोविजन भी गलत बनाया, डेटर की कंफर्मेशन नहीं है, प्लस इनको नहीं पता चल पा रही कि ट्रेड रिसीवेबल की वैल्यू क्या होनी चाहिए। बेसिकली इन्होंने सारे हाथ पैर चला लिए, बट इनको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं मिल रहा। कितना? 240 करोड़ और 40 करोड़ भी इनको गलत ही लग रहा है। दूसरी चीज, डेटर की बात तो छोड़ो, इन्वेंट्री में भी गड़बड़े हैं। सर क्या हुआ है? इन्वेंट्री जो कंपनी के टोटल एसेट्स का 38% कॉन्स्टिट्यूट करती है। मैं एक बात बताता हूं, pervasiveness is a concept of judgement. जो आपको परवेसिव लगता है हो सकता है मुझे ना लगे, जो मुझे लगता है किसी और को ना लगे, बट लॉजिकली सोच के बताना, क्या 38% एक बहुत ही मटीरियल अमाउंट है? सर मटीरियल के साथ साथ ये थोड़ी परवेसिविटी की तरफ भी चल रही है। During the reporting period management ने इन्वेंट्री काउंट किया ही नहीं है। ऑल्सो कंपनी ने इन्वेंट्री के रिकॉर्ड्स भी नहीं रखे हैं। audit टीम भी फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं कर पाई है। तो मुझे एक बात बताओ, ना डेटर का एविडेंस मिला ना इन्वेंट्री का मिला, क्या आपको खुशबू नहीं आ रही कि ये मटेरियल के साथ साथ परवेसिव भी है? आंसर इज यस। यहां एक अकाउंट बैलेंस नहीं, दो दो अकाउंट बैलेंस अफेक्ट हुए हैं। मैंने कहा 38% तो इन्वेंट्री थी, साथ ही साथ डेटर भी तो थे, तो दोनों मिला के इंपैक्ट परवेसिव हो जाएगा। मटेरियल भी है, परवेसिव भी है, एविडेंस भी नहीं है। तो मैंने कहा ओपिनियन किस बात का दोगे? In this case you shall disclaim your opinion. फिर आप अपना ओपिनियन भी डिस्क्लेम करके चलोगे। That is the logic behind this question. अब सर अगला सवाल आता है, एज अ ऑडिटर फिर आप लिखोगे क्या? एज अ ऑडिटर फिर आप लिखोगे क्या अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में? अगर आप अपना ओपिनियन डिस्क्लेम कर रहे हो तो audit रिपोर्ट में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखोगे? आप सिंपल सी बात लिखोगे, हमारा काम था to do audit work as per standards on auditing, but because of the significance of the matters, because of the significance of the matters described in disclaimer of opinion paragraph, we have not been able to obtain sufficient and appropriate evidence, hence we do not express any opinion on this audit report. ये बेसिक बात है, आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में लिखनी है। तो सर एक बार हमको पढ़वा भी दो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे रहेगी, तो आ जाओ 17 बी का एक बार आंसर देख ही लेते हैं।
इतना कह रहे हो तो आओ आपको एक बार दिखा दूं। देखो क्या कहता है, auditor shall amend the description of auditor responsibility. क्या कहेगा, हमारा काम था स्टैंडर्ड और ऑडिटिंग के हिसाब से audit करना और रिपोर्ट इशू करना, but because of the matters we have not been able to obtain sufficient and appropriate evidence. And साथ ही साथ आप अपनी इंडिपेंडेंस और एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करोगे। ये वैसे भी आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज में लिखते ही थे कि सिर्फ हम स्टैंडर्ड से काम नहीं करते, हम प्रोफेशनल एथिक्स से भी काम करते हैं, तो एथिक्स और इंडिपेंडेंस की बात भी आ जाएगी। तो तीनों पॉइंट आपने ध्यान में रखने, एक बार आंखें बंद करके रिकॉल कर लो। सबसे पहले स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग और audit report, but sufficient and appropriate evidence तो मिला ही नहीं, तो तीसरी बात में आप एथिक्स और इंडिपेंडेंस की बात करोगे। डन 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 डन, दो मिनट मांगे थे, डेढ़ मिनट में करा दिया। अब सर अगला सवाल देखो, यही तो मस्त बात है आपकी, यही तो मस्त बात है आपकी, आप फटाफट फटाफट सीखते जाते हो। आओ सर अगला सवाल फटाफट देखें। ये हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब आता है सर सीएफएस का क्वेश्चन, अगेन अ रिपीटेड क्वेश्चन। मैं ऑलरेडी आपको ये ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस क्लास में भी पहले अपन ने इन्वेस्टमेंट कंपनी का कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रखा, आपने एफआर में भी किया होगा कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट कंपनी है जिसके तीन काम होते हैं सर, क्या वो जो पैसे ले रही है वो फंड मैनेजमेंट सर्विसेज के ले रही है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट सर्विसेज के लिए। वो जो पैसा लगाती है वो दो ही चीजों के लिए लगाती है, ताकि वो कैपिटल एप्रिसिएशन से और इन्वेस्टमेंट के जो रिटर्न्स आते हैं in the form of interest और डिविडेंड, उससे पैसा कमाए। एंड तीसरा पॉइंट है वो जितनी भी उसकी इन्वेस्टमेंट्स होती है उसको फेयर वैल्यू बेसिस पे वैल्यू करती है। तो अगर ये तीन केसेस सेटिस्फाई होते हैं तो इन्वेस्टमेंट कंपनी है, और अगर इन्वेस्टमेंट कंपनी है तो सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं है। बट क्या इसको डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे as per schedule three? Answer is yes. तो यही बात आपने इसमें ध्यान रखनी थी। इससे क्विक रिवीजन मेरे को नहीं लगता मैं आपको करा पाऊंगा, ठीक है। अब आता है sir question number 19, it was the most demanded question of all the students. आओ फटाफट देखते हैं सर ये क्वेश्चन क्या कहता है। Before I start with this question मैं चाहता हूं एक बार आप थोड़ा सा ना बैंक audit मेरे साथ रिवाइज करो। आओ बैंक audit का एक बार रिवीजन करते हैं फटाफट, उसमें से दो टॉपिक्स, तीन टॉपिक्स को अपन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो मुझे एक बात बताओ, आप, आप ही बताओ, आप किसी चीज को एनपीए कब बोलते हो? Let me ask you this question. Inter वाले बच्चे भी बता देंगे, आप फाइनल में हो, आप जल्दी से बताओ किसको अपन एनपीए बोलेंगे, ठीक है सर। ऐसे अमाउंट को which is overdue for more than 90 days. अपन ने बेसिक्स में तो यही पढ़ा था, हाँ सर बेसिक्स में यही पढ़ा था, बट इसके बाद मैंने आपके साथ थोड़ा बहुत ज्ञान शेयर किया था। सर ज्ञान क्या शेयर किया था, जितने भी अकाउंट्स हैं they should be within the drawing power plus sanction limit, इसके अंदर अंदर सारे अकाउंट होने चाहिए। बट साथ ही साथ मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया था सर, क्या कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, टेम्पररी डेफिशिएंसी का। देखो क्या कहा था, bank should not classify an advance as NPA merely due to the existence of some deficiencies which are temporary in nature. Sir क्या क्या टेम्पररी डेफिशिएंसी हो सकती है, जैसे ड्राइंग पावर नहीं है, तो मैंने कहा 12 महीने से 11 महीने ड्राइंग पावर थी, अगर एक महीने नहीं है तो बेचारे का गला मत पकड़ो, उसको छोड़ दो। ओ, अगर उसका लेटेस्ट स्टॉक स्टेटमेंट अवेलेबल नहीं है, पहले वाले हैं, दो, दो महीने तीन महीने पुराने वाले हैं, चल जाएगा काम, मैंने कहा चल जाएगा, लेटेस्ट वाला नहीं है, अगेन गला मत पकड़ो, छोड़ दो।
उसका जो बैलेंस है it is exceeding the limit temporarily. Again temporarily limit से ज्यादा जा रहा है, तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ दो। टेम्पररी बेसिस पे अगर कोई, कोई गड़बड़ कर रहा है चलता है, पूरे साल तो वो बेचारा एकदम भला इंसान था ना, ठीक है sir. And non renewal of limits on due date. Sir stock statement भी कितना पुराना चलेगा, ये कहते हैं it should not be older than तीन मंथ्स, तीन महीने पुराना चल जाएगा, बिकॉज एनपीए के लिए भी तो अपन 90 डेज लेते हैं, वही 90 डेज को इन्होंने थ्री मंथ्स में कन्वर्ट करा। कहते हैं तीन महीने पुराना स्टॉक स्टेटमेंट चल जाएगा, उससे पुराना स्टॉक स्टेटमेंट नहीं होना चाहिए। बेसिक बात आपने ध्यान में रखनी है। अब सर लिमिट्स की बात आती है, किसी की भी एडहॉक और रेगुलर लिमिट जो आप उसकी क्रेडिट वर्दीनेस के बेसिस पे उसको लिमिट सैंक्शन करते हो, वो कब रिव्यू होनी चाहिए? ये कहते हैं जनरली तो तीन महीने में होनी चाहिए, बट आप सबकी लिमिट्स तीन महीने में रिव्यू नहीं कर सकते, प्रैक्टिकल नहीं होगा। तो कितने दिन में करें? कह रहे कम से कम छह महीने में तो कर लो। आप डबल टाइम ले लो रिव्यू करने, अ, रिव्यू करने के लिए, बट डबल टाइम से ज्यादा नहीं। तो 180 days from the due date, फिर से बोल रहा हूं 180 days from the due date से वो रिव्यू होनी चाहिए। अब आप क्वेश्चन पढ़ोगे आपको मजा आ जाएगा। आओ देखो क्या कहता है। सीए प्राची, आधे लड़के तो खुश हो गए। CA Prachi was conducting the stat audit of a nationalized bank. While reviewing the operations and documents papers of the borrowers enjoying overdraft facilities of 50 crore. देखो क्या कहता है, balance in the overdraft facility was 55.65 crore. क्या ये सैंक्शन लिमिट से ज्यादा हो गया? हाँ ज्यादा हो गया for the whole month of March 22। As per the As per the sanction letter, the stock and book debt statements were required to be submitted monthly. Latest stock statement कब का है? फरवरी का है। मार्च का स्टॉक स्टेटमेंट नहीं है, फरवरी का है। क्या फरवरी का चल जाएगा? हाँ, तीन महीने पुराना स्टॉक स्टेटमेंट चल चुका सकता है, अभी अपन डिस्कस करके आए हैं, ठीक है sir. It showed the drawing power of 48.5 crore only. तो मैंने कहा था टेम्पररीली चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पहले के मंथ्स में एडिक्वेट ड्राइंग पावर थी, आज नहीं है, कोई बात नहीं है, चल जाएगा। और बताओ सर, स्टॉक audit जो हुआ था उसकी स्टॉक audit रिपोर्ट अवेलेबल है 31 दिसंबर 2021 की, उसमें से अगेन उन्होंने बोला एडिक्वेट ड्राइंग पावर है। However it was commented adversely on the declining turnover as compare to the proportionate turnover. सारे बच्चे मुझे इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, क्या कोई एडवर्स कमेंट्स वाली मैंने बात करी थी क्या आपसे? नहीं। आईसीएआई गुमराह करने की कोशिश करना है, होना मत, ठीक है सर। अगला पॉइंट देखो क्या कहता है, renewal of overdraft facilities was due on 20 अक्टूबर 2021। 20 अक्टूबर 2021 में अगर मैं 180 डेज ऐड करता हूं तो भाई साहब ये जो डेट होगी ना ये अप्रैल के अंदर चली जाएगी। लॉजिकली सोचो, 180 डेज मतलब 6 महीने, 6 महीने अगर मैं 20 अक्टूबर में ऐड करूंगा तो ये तो अप्रैल के अंदर डेट पहुंच जाएगी। तो कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो यहां पे भी काम चल जाएगा। Borrower has not submitted the complete renewal paper, उससे फर्क नहीं पड़ता। Their request letter was saying that the valuation report is not available at that point of time. The branch has classified the account as standard asset.
जब भी आईसीएआई इस तरह का क्वेश्चन देता है हमको लगता है ब्रांच ने गलती की होगी, but the main point is branch ने कोई गलती की नहीं है। टेम्पररी डेफिशिएंसी थी तो क्या एनपीए बना दूं? मैंने कहा नहीं। स्टॉक स्टेटमेंट जो था वो तीन महीने से पुराना है ही नहीं, वो तो सिर्फ एक महीने पुराना है, चल जाएगा। इसी तरह जो अकाउंट था it was reviewed within 180 days, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां जो भी बैंक ने किया वो बिल्कुल सही किया है। आप अगर चाहो तो एक बार आंसर को मेरे साथ रीड भी कर सकते हो, मैं भी आपको एक बार गो थ्रू करा देता हूं। जो जो बातें मैंने बोली वही बातें सेम टू सेम अंग्रेजी में लिखी हुई है, कुछ भी आपको इसमें नया नहीं मिलने वाला। आओ देखें क्या कहता है सर। देखो क्या कहता है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी 50 करोड़ की थी, मैंने कहा बहुत बढ़िया। लेटेस्ट स्टॉक स्टेटमेंट फरवरी का, ये फैक्ट्स ऑफ द केस लिखता जा रहा है। स्टॉक audit रिपोर्ट इकतीस बारह की है which reflected adequate drawing power. But ये जो कमेंट है डिक्लाइनिंग सेल का, ये जनरल इंफॉर्मेशन है, इसका बैंक को कुछ नहीं करना। दूसरी चीज, टेम्पररी डेफिशिएंसी के केस में एनपीए नहीं बनाते, ये बात मैंने आपको ऑलरेडी सिखा दी, यही बात आपने अंग्रेजी में लिख के आनी है। प्लीज इन बातों को अंडरलाइन जरूर कर देना ताकि एग्जामिनर का ध्यान जाए। अगला केस, ऑर्डिनरीली जो उनके क्रेडिट लिमिट्स है they need to be reviewed not later than three months. मैंने आपको कहा था तीन महीने में होनी चाहिए, बट कई सारी प्रैक्टिकल डिफिकल्टी की वजह से ये कहते हैं it should be reviewed within 180 days from the due date, तो उसको अपन एनपीए बोलेंगे। तो कहते हैं 20 अक्टूबर से अगर 180 डेज गिनोगे तो फिर वो 180 डेज 31 मार्च तक आएंगे ही नहीं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, you can accept the classification as standard asset, कोई यहां पे इशू नहीं है। आई होप आपको क्वेश्चन करके मजा आ गया। पूरा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था and it I feel is one of the finest question which has been asked by ICAI till date. वैसे तो ये क्वेश्चन आपको खुद करने चाहिए, पता है क्यों? जब आपने क्लास में मेरे से सारे कॉन्सेप्ट सीख लिए हैं, ठीक है, उसके बाद जब आप ये क्वेश्चन खुद करोगे ना तब आपके दिमाग के घोड़े दौड़ते हैं। बट स्टिल पेपर थोड़ा नजदीक है एंड आई फील आपको ये सारी चीजें आनी चाहिए एंड आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि आप धूम मचा सकते हो। राइट सर, अब आ जाओ सर। सर सर से मोरी चुनरी गई सरक सरक सरक, आकाश कंदोई स्टॉप ब्रो स्टॉप। चलो अब मेरे को लगता है यहां पे कोई नया क्वेश्चन नहीं था, ये देख लो एक बार, चलो भले ही देख लो क्या कहता है sir. CNAG appointed Sambhav and associate a chartered accountant to perform performance audit. Performance audit का मतलब क्या था? वो सवाल वाला जो audit, क्या रेट ऑफ रिटर्न अचीव हुआ, क्या प्लान्ड प्रोडक्शन अचीव हुई, क्या रिपेयर एंड मेंटेनेंस कर रहे हो, क्या research एंड डेवलपमेंट हो रही है, और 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 क्या एडिक्वेट कॉस्ट ऑफ कैपिटल हमारी थी या ज्यादा हो गई cost, cost control measure adequate है, सवाल जवाब वाला audit था ये। बट इस बंदे ने क्या किया, Firm conducted the audit with a view to check all the expenses are in conformity with the public interest and public accepted custom. इस बंदे ने परफॉर्मेंस audit की जगह प्रोप्राइटी audit कर दिया। तो audit report submitted was rejected by CNAG, comment on your और द एक्शन ऑफ सीएनएजी। तो आप बोलोगे सीएनएजी ने बिल्कुल सही किया, ये नालायक ऑडिटर है, परफॉर्मेंस audit करने भेजा था, प्रोप्राइटी करके आया, तो ये गलत हो गया। ये बेसिक बात बस इसमें आपने ध्यान में रख के चलनी है, ठीक है। पीयर रिव्यू और क्वालिटी रिव्यू वाले क्वेश्चन अगेन रिपीटेड है। प्रोफेशनल एथिक्स के दो क्वेश्चन है, फटाफट सुनते जाना। पहले क्वेश्चन में सीए देव है, इसने इशू करा टर्नओवर सर्टिफिकेट किसका, एक ऐसी एंटिटी का जिसमें इसका जो भाई है वो प्रोपराइटर है। क्या मैं बोल दूं इसका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है? Answer is yes. Substantial interest वाला कौन सा क्लॉज था? Two square four, clause four part one second schedule, वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। साथ ही साथ आप एक रेफरेंस देंगे ए एस एटीन रिलेटेड पार्टीज की, कि आप बोलेंगे रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन में ब्रदर कवर्ड है, तो आपको पूरे में से पूरे नंबर दे देगा आईसीएआई। अगेन मैं बता रहा हूं क्योंकि एग्जाम है, प्लीज इस बात को ध्यान रखना, जब भी प्रोफेशनल एथिक्स का आंसर स्टार्ट करो तो क्लॉज से करना, क्लॉज में उस क्लॉज को अच्छे से अंडरलाइन करना, आखिरी पैराग्राफ में जब आप लिखोगे गिल्टी नॉन गिल्टी उसको भी अंडरलाइन करके आना। अगला सवाल देखो क्या कहता है, Aagam private limited requested CA Sheetal, a practising CA, to digitally sign the form related to the resignation of mister Rohit, one of the director, along with the copy of resignation letter to be uploaded on the website of Registrar of Companies. Basically registrar पे एक जो फॉर्म्स चलाया जाता है उस पे सीए की ऑथेंटिकेशन लिए जाती है। The signature of Rohit was simply copied and pasted by another director of Aagam. CA Sheetal without verifying the genuineness of the resignation letter, बिना चेक करे, बिना एक्सरसाइज करे ड्यू डिलिजेंस और बीइंग ग्रॉसली नेग्लिजेंट उसने साइन कर दिया। क्या ये दिक्कत है? हाँ सर, क्लॉज सेवन आएगा, साथ ही साथ उसकी मैजिकल लाइन आएगी that a chartered accountant is expected to uh, meant, uh, a chartered accountant is expected to exercise reasonable diligence while carrying out his duties and work. Plus the word negligence covers gross negligence to the uh, uh, minor frontiers. ने क्या था वो? The word negligence covers fraud uh, to collateral minor negligence. तो बेसिकली वो फ्रॉड भी कवर करता है, frontiers of fraud to collateral minor negligence. Plus a CA is expected to reasonably discharge his duties. ये दो मैजिकल लाइंस आपने साथ साथ लिखनी है, clause seven part one second schedule भी लिख के आना है। तो यहां हमारा जितने भी तड़कते भड़कते क्वेश्चन थे वो हो गए। ये आखिरी के तीन एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन हैं, इनको आपने ऑलरेडी मेरे हिसाब से नोट से कर लिया होगा। That's all about RTP November 22। I hope you enjoyed the video. 32 minutes में मैंने पूरा निपटा दिया। टू एक्स में अगर कोई बच्चा देख रहा होगा उसकी पंद्रह मिनट में निपट जाएगी, and that's the best gift I could have given to all of you. तो बस आप मेरे को अब एक अच्छा गिफ्ट दे देना, ठीक है? मेरा वाला ले लेते हो, अपना वाला देते नहीं हो। आपने लानी है एग्जेम्पशन audit में, एंड मैं आपको बस इतनी ही रिक्वेस्ट करूंगा, just give your best in these exams and I am sure you will rock it. And बस खुशी खुशी लगे रहो, ठीक है? अब जो भी पल है, जो भी टाइम है, आगे अपना बेस्ट देते चलो, भागते चलो, देखिए दौड़ते चलो, जो दिख रहा है समझो, याद करो, आगे बढ़ो, समझो, याद करो, आगे बढ़ो। ये मत सोचो याद हुआ कि नहीं, बस आपने कर लिया, आगे बढ़ते जाओ। जितनी कवरेज अच्छी होगी उतना आपका स्कोप बढ़ेगा नंबर अच्छे लाने का, एंड आप अच्छे नंबर लाओगे, आपकी फैमिली खुश होगी, आप खुश होगी, तो मैं ऑटोमेटिकली खुश हो ही जाऊंगा। तो यूं ही लगे रहो, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Wish you the best, rock it. अच्छा, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो do like it, and yeah stay subscribe to the channel for more such videos.